ये है चीन में इनोवेशन, टेकनोलजी, आर्टिफिशल इंटेलिजन्स, स्टार्ट अप्स और बायो टेक का केंद्र शेंजन प्रदूशन से जूजते चीन में बहतर एर कॉलिटी और कुशल ट्रांस्पोर्ट सिस्टम भी शेंजन की पहचान है एक आंकड़े के मुताबिक इस शेहर की अर्थविवस्था हॉंग कॉंग और सिंगापूर के बराबर है ये तस्वीर है डेंग शाओ पिंग की जिनें चीन में आर्थिक सुधारों के अलावा शेंजन का जो नया रूप हम देख रहे हैं उसके लिए जाना जाता है 40 साल पहले ये जगा एक छोटा सा गां हुआ करती थी लेकिन आज इसे दुनिया का मैनुफैक्ट्रिंग या टेक्नॉलिजी का केंद्र माना जाता है कारण ये कि यहां पर पैकेजिंग, डिस्ट्रिबूशन, डिजाइन, सभी तरह की सुवधाएं एक जगा मिल जाती है कह सकते हैं कि हमारी पूरी की पूरी लर्निंग हुई है कि हमारे इंडिया से इंजिनियर्स आए यहां पर उन्हों है कि हम डिजाइन कैसे करते हैं, मॉबाईल फोन, कैसे हम R&D करते हैं यहां पर यहां अब्सेज़र जाले हैं यहाँ शेंजन में हमारे पास अपने प्रोग्राम, तक्नीक का विकास करने के लिए हर सहुलियत मौजूद है हम यहाँ जिन प्रोग्राम का विकास करते हैं, कल वो दुनियभर में फैल जाएंगे चाहे हाड़वेर हो या सॉफवेर, शेंजिन में हर वो चीज मौजूद है जिसके हमें जरूरत है सरकारी सबसीडी ने शेंजिन को स्टार्टप्स के लिए और आकरशक बनाया है जैसे स्मार्ट हेलमेट बनाने वाली कंपनी लिवॉल को रिसर्च, पेटेंट और ट्रेडमार्क के लिए सरकार से 25 मिलियन आरेमबी मिले जिसकी मदद से कंपनी ने दुनिया के कई देशों में अपने बिजनस फैलाए गुजरे 40 सालों में गाव से इस पावर हाउस शहर में तबदील शेंजन में मौकों की कोई कमी नहीं है विनीप खरे, BBC, शेंजन, चीन